नमस्कार, मैं हूं अंकुर और आप देख रहे हैं Satya Hindi dot com. Satya Hindi की एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे आपको एक लिंक मिलेगा जहां से आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। अब एक नजर डाल लेते हैं अब तक की खबरों पर।
पांच राज्यों में चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया है। मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा ने कहा कि पंजाब, गोवा और उत्तराखंड में एक चरण में, जबकि उत्तर प्रदेश में सात और मणिपुर में दो चरणों में मतदान होगा। दस मार्च को पांच राज्यों को चुनाव नतीजे आएंगे। उत्तर प्रदेश में पहले चरण का मतदान दस फरवरी को, दूसरे चरण का मतदान चौदह फरवरी को, तीसरे चरण का मतदान बीस फरवरी को, चौथे चरण का मतदान तेईस फरवरी को, पांचवें चरण का मतदान सत्ताईस फरवरी को, छठे चरण का मतदान तीन मार्च को और सातवें चरण का मतदान सात मार्च को कराया जाएगा। पंजाब, उत्तराखंड और गोवा में एक चरण में चौदह फरवरी को मतदान होगा। वहीं मणिपुर में दो चरणों में मतदान कराए जाएंगे। चुनाव की तारीखों का ऐलान होने के साथ ही आदर्श आचार संहिता लागू हो गई और इसका कड़ाई से पालन कराया जाएगा। इसका उल्लंघन होने पर चुनाव आयोग कार्रवाई करेगा। उन्होंने कहा कि चुनाव में मतदान का वक्त एक घंटा बढ़ाया जाए। मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा कि राजनीतिक दलों को ऐसे उम्मीदवार जिन पर आपराधिक मुकदमे दर्ज होंगे उनके बारे में जानकारी देनी होगी। उन्होंने कहा कि चुनाव में लगे सभी कर्मचारियों को कोरोना की दोनों डोज लगी होंगी, इस बात को आयोग ने सुनिश्चित किया। इन चुनावी राज्यों में पंद्रह करोड़ लोगों को कोरोना की पहली डोज लग चुकी है। इसके अलावा मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा कि पंद्रह जनवरी तक किसी भी तरह के रोड शो, पदयात्रा और चुनावी कार्यक्रम आदि नहीं हो सकेंगे। इसके बाद चुनाव आयोग हालात की समीक्षा करेगा। चंडीगढ़ मेयर पद के लिए मतदान में बीजेपी ने एक वोट से जीत हासिल कर ली। वहीं आम आदमी पार्टी ने इस नतीजे पर आपत्ति जताई है। दरअसल पैंतीस पार्षद वाले नगर निगम में आम आदमी पार्टी के पास चौदह पार्षद, बीजेपी के पास तेरह, कांग्रेस के पास सात और अकाली दल का एक पार्षद है। मतदान के दौरान कुल अट्ठाईस वोट पड़े। इसमें बीजेपी और आप के पक्ष में चौदह चौदह वोट पड़े, जिसके बाद आम आदमी पार्टी के एक वोट को अयोग्य घोषित कर दिया गया और बीजेपी की उम्मीदवार सरबजीत कौर ने चुनाव जीत लिया। इसके बाद आम आदमी पार्टी के नेताओं ने विरोध किया। पंजाब के फिरोजपुर जिले में प्रधानमंत्री मोदी की सुरक्षा में चूक को लेकर बीजेपी और कांग्रेस आमने सामने आ चुके हैं। अब पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने सरदार पटेल का जिक्र करते हुए प्रधानमंत्री मोदी पर निशाना साधा है। सीएम चन्नी ने सरदार पटेल के कथन को ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने कहा था कि जिसे कर्तव्य से ज्यादा जान की फिक्र हो उसे भारत जैसे देश में बड़ी जिम्मेदारी नहीं लेनी चाहिए। हरिद्वार में कथित धर्म संसद में मुसलमानों के नरसंहार के आह्वान को लेकर नरेंद्र मोदी सरकार में मंत्री Nitin gadkari ने कहा है कि सबके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। एन डी टी वी के साथ बातचीत करते हुए गडकरी ने कहा कि स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में जो भाषण किया था उसमें उन्होंने कहा था कि हमारा धर्म सहिष्णुता के आधार पर है, सहजता के आधार पर है, सरलता के आधार पर है। हमारे राजाओं ने कभी किसी के पूजा स्थलों को नहीं तोड़ा। हम विस्तारवादी नहीं हैं। हम यही कहते हैं कि पूरे विश्व का कल्याण हो, यही हमारी संस्कृति है, इसीलिए यही विचार मुख्य विचार है। ऐसे में कोई अगर इसके विपरीत बातें करता है तो वो हमारी मुख्य विचारधारा नहीं है, उसको नकारना चाहिए, चाहे वो किसी भी धर्म से हो।
उसको महत्व नहीं देना चाहिए। उन्होंने कहा कि कानून अपना काम करेगा। Indian Institute of Management Bengaluru और अहमदाबाद के करीब एक सौ सड़सठ छात्रों और शिक्षकों ने हेट स्पीच और अल्पसंख्यकों पर हो रहे हमले को लेकर प्रधानमंत्री कार्यालय को पत्र लिखा है। पत्र में कहा गया है कि माननीय प्रधानमंत्री, हमारे देश में बढ़ती असहिष्णुता पर आपकी चुप्पी नफरत की आवाज़ों को बढ़ावा देती है और ये हमारे देश की एकता और अखंडता के लिए खतरा है। पत्र में कहा गया है कि हम सभी के लिए निराशाजनक है जो हमारे देश के बहुसांस्कृतिक ताने बाने को महत्व देते हैं। कोरोना वैक्सीन की बूस्टर डोज यानी तीसरी खुराक के लिए रजिस्ट्रेशन कराना जरूरी नहीं होगा। इसके लिए या तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराया जा सकता है या फिर सीधे टीकाकरण केंद्र पर जाकर टीका लगवाया जा सकता है। हालांकि इसकी घोषणा आधिकारिक तौर पर नहीं की गई है, लेकिन मीडिया में सूत्रों के हवाले से खबर आई है। दस जनवरी से स्वास्थ्य कर्मियों, फ्रंटलाइन वर्कर्स और कमोडिटीज वाले साठ से ज़्यादा उम्र के लोगों को तीसरी खुराक लगाई जानी है। पिछले महीने पच्चीस दिसंबर को बूस्टर खुराक की घोषणा की गई थी। हालांकि तब प्रधानमंत्री ने इसे बूस्टर खुराक की जगह प्रिकॉशन डोज कहा था। दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने कहा कि आज दिल्ली में बीस हज़ार कोरोना मामले आ सकते हैं। दिल्ली में पिछले चौबीस घंटों में अड़तालीस ओमिक्रॉन के मामले दर्ज किए गए हैं, जिसके साथ ही दिल्ली में ओमिक्रॉन के कुल मामले पाँच सौ तेरह हो चुके हैं। बीते चौबीस घंटों में कोरोना संक्रमण के एक लाख इकतालीस हजार नौ सौ छियासी नए मामले सामने आए हैं। ये मामले बीते दिन के मामलों से इक्कीस फीसदी ज़्यादा हैं। बीते चौबीस घंटों में दो सौ पिचासी लोगों की जान गई है। कल कोरोना के एक लाख सत्रह हजार सौ नए मामले सामने आए थे। इससे साफ पता चलता है कि संक्रमण बेहद तेज रफ्तार के साथ फैल रहा है। जिन पांच राज्यों में सबसे ज़्यादा मामले आए हैं उनमें महाराष्ट्र में चालीस हज़ार नौ सौ पच्चीस, पश्चिम बंगाल में अट्ठारह हज़ार दो सौ तेरह, दिल्ली में सत्रह हज़ार तीन सौ पैंतीस, तमिलनाडु में आठ हज़ार नौ सौ इक्यासी और कर्नाटक में आठ हज़ार चार सौ उनचास मामले सामने आए हैं। भारत में अब ओमिक्रॉन के मामले बढ़कर तीन हज़ार इकहत्तर हो गए हैं, जिनमें से एक हज़ार दो सौ तीन लोग इस वेरिएंट से ठीक भी हो चुके हैं। भारत में अब तक सत्ताईस केंद्र शासित राज्यों और प्रदेशों में ये मामले पाए गए हैं। ओमिक्रॉन के सबसे अधिक आठ सौ छिहत्तर मामले अब तक महाराष्ट्र में पाए गए हैं। उसके बाद राजधानी दिल्ली का नंबर आता है, जहां पर omicron variant के पाँच सौ तेरह मामलों का पता चला है। कर्नाटक में अब तक तीन सौ तैंतीस मामले मिल चुके हैं और वो तीसरे पायदान पर है।
अब तक की खबरों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहिए सत्य हिंदी डॉट कॉम के साथ।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।